अगले कुछ घंटों में छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय लेंगे मुख्यमंत्री पद की शपथ और उसको लेकर के किस तरीके की तैयारियाँ हो रही हैं। देखिए, तैयारियाँ अपने अंतिम चरण में है, मुख्य मंच लगभग बन के तैयार है, आखिरी की जो फॉर्मेलिटीज हैं वो की जा रही हैं। उसी तरीके से पूरे ग्राउंड में जहाँ पर ये शपथ होना है, यानी कि रायपुर का साइंस कॉलेज का ये ग्राउंड है और यहाँ पर ये पूरी तैयारियाँ की गई हैं। तो सुरक्षाकर्मी जो है बड़ी संख्या में यहाँ मौजूद हैं ही। उसके अलावा ये जो तैयारियाँ चल रही हैं, कारपेट बिछ चुके हैं, इस वक्त ये बड़े-बड़े पंडाल बनाए जा रहे हैं और इन पंडालों के नीचे मौजूद होंगे करीबन 30 से चालीस हजार कार्यकर्ता, जैसे कि जानकारी मिली है। हालाँकि कहा तो ये भी जा रहा है कि पचास हजार लोग इस पूरे जो है जो कार्यक्रम होगा मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने का, उस दौरान यहाँ मौजूद होंगे। और अब तक मिली जानकारी के मुताबिक जब जो है यहाँ पर कार्यक्रम शुरू होगा तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मंच पर मौजूद होंगे। उसके अलावा गृह मंत्री अमित शाह यहाँ मौजूद होंगे, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा इसी मंच पर आपको नजर आएँगे, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह यहाँ पर मौजूद होंगे, केंद्रीय मंत्री नितिन, नितिन गडकरी के बारे में जानकारी मिल रही है। इसी तरीके से जानकारी मिल रही है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, आसाम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा, गोवा के मुख्यमंत्री, उसके अलावा जो है अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री यहाँ पर मौजूद होंगे। कहा यह भी जा रहा है कि जो पर्यवेक्षक यहाँ पर आए थे वो भी और प्रभारी ओम माथुर यहाँ पर मौजूद रह सकते हैं। उसके अलावा अभी अन्य मुख्यमंत्रियों के भी आने के बारे में जानकारी मिल रही है और कहा यह जा रहा है कि एक बड़ा कार्यक्रम होगा और ऐसा कार्यक्रम जो कि रायपुर के इससे पहले जब भी शपथ ग्रहण हुआ है तो इस पैमाने पर नहीं हुआ है, इस तरीके की बातें कही जा रही हैं। और फिलहाल तैयारियाँ भी कुछ उसी ओर इशारा कर रही हैं। बड़े-बड़े इस तरीके के पंडाल बनाए जा रहे हैं जहाँ पर कार्यकर्ताओं के बैठने के लिए कुर्सियाँ लगाई जा रही हैं और क्योंकि इतना बड़ा आयोजन है लिहाजा बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी, सुरक्षा बल यहाँ पर तैनात हैं। और अब क्योंकि यहाँ पर शपथ ग्रहण का कार्यक्रम होना है लिहाजा पूरे इलाके को सुरक्षा घेरे में ले लिया गया है। सिर्फ जो काम करने वाले लोग हैं उन्हीं को यहाँ पर आने की अनुमति है। तो देखिए किस तरीके से जो मेन मंच है, पूरा एक बड़ा मंच बनाया जा रहा है। मेन मंच के साइड में और जो है दो छोटे मंच की भी जानकारी मिल रही है। हालाँकि अभी तक मेन मंच ही बनके तैयार हुआ है। वहीं आसपास कुछ इस तरीके से भाजपा के झंडे के रंग के ये पंडाल पूरी तरीके से सजे होंगे और वही जो इस वक्त तैयारी देखने को मिल रही है। तो साफ तौर पर कहा जा सकता है कि जिस तरीके से जीत हासिल की है बीजेपी ने यहाँ पर और जिस नाम का ऐलान किया है विष्णुदेव साय का, उसके बाद में अब कहा यह जा रहा है कि इसको एक ऐतिहासिक कार्यक्रम बनाने की तैयारी है और इसी वजह से ये तैयारियाँ अपने अंतिम चरण में हैं और अगले कुछ घंटों में विष्णुदेव साय ले लेंगे छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री पद की शपथ। उनके साथ में शपथ लेंगे दो उप मुख्यमंत्री भी। सहयोगी कैमरा पर्सन जितेंद्र सिंह के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, रायपुर।